Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, this is lecture number 9 for insurance. और लेक्चर Insurance से रिलेटेड बहुत सारे क्वेरीज आ रहे हैं कि sir lecture last lecture last कौन सा होगा। तो देखो बेटा, कोशिश करेंगे कि इसको विद इन 20 लेक्चर्स खत्म कर दें, ठीक है। एंड कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी के लेक्चर्स भी मैं इसके अंदर एड अप करूँगा। अभी हमने IRDAI की जो एनुअल रिपोर्ट है उसके अंदर से कुछ इंपॉर्टेंट डाटा को भी देखना है, तो लेक्चर्स इसके रहेंगे, आप तसल्ली रखो। विद इन दिस मंथ धीरे धीरे Insurance के सारे लेक्चर्स पूरे हो जाएँगे। और Insurance एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप आराम आराम से भी कवर करोगे तो वो एग्जाम तक कवर हो जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेक्चर्स आपके इसके एडअप होते रहेंगे, क्योंकि इसके अंदर क्या है ना, काफी रिसर्च करके और सब कुछ वो डेटा वगैरह को वेरीफाई करके सारे लेक्चर्स को हमें क्रिएट करना पड़ेगा, तो टाइम लगेगा उसके अंदर। जैसे जैसे जो जो लेक्चर आता जा रहा है उसको साथ साथ करते जाओ बस अभी, ओके। इतनी किसके कितने लेक्चर डलेंगे वो टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है, वो टेंशन लेना काम मेरा है, आपने अपनी पढ़ाई के ऊपर ध्यान देना है, ओके। चलो, and these are the courses guys. देखो, एक तो Sample Test अवेलेबल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको जाकर के अटेम्प्ट करो। ये Sample Test आपके कॉम्बो कोर्स में से ही लिया गया है, जिसमें आपको एमसीक्यूज मिलते हैं, industrial relations, labour law, social security, gap के, ओके। एंड इसके अंदर साथ ही साथ आपको यूट्यूब पे जितने भी लेक्चर्स हैं सब पीडीएफ भी इस एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स के अंदर इंक्लूडेड है। अगर आप एमसीक्यू कॉम्बो नहीं ले सकते तो पीडीएफ का लिंक अलग से भी गिवन है, वो भी आप कर सकते हो, ओके। एंड इसके ऊपर अभी 50% ऑफ चल रहा है if you use the code UPSC EPFO। Alright, चलिए फटाफट से अब हम अपने टॉपिक्स देखते हैं जो हमें इस लेक्चर के अंदर खत्म करने हैं। इस लेक्चर के अंदर सबसे पहले तो देखेंगे बेटा हम वेरिएबल लाइफ Insurance क्या होता है, इसको समझेंगे। यूनिवर्सल लाइफ Insurance क्या होता है, child policy, group insurance, nomination, right of nominee, cancelling nomination, selling life insurance. तो ये ब्रॉड टॉपिक्स हैं जिसको हमने कवर अप करना है इस पर्टिकुलर लेक्चर में। शुरू करेंगे वेरिएबल लाइफ Insurance के साथ। वेरिएबल लाइफ Insurance का जो कंसेप्ट है ये यूनाइटेड स्टेट्स में बेटा इंट्रोड्यूस हुआ था अराउंड 1970s के अंदर, ठीक है। इसमें दो कंपोनेंट होते हैं वेरिएबल में, वैसे तो एक होता है फिक्स्ड और एक होता है आपका फ्लेक्सिबल। जो आपका वेरिएबल लाइफ पॉलिसी है ना, इसमें एक फिक्स्ड कंपोनेंट होता है, एक वेरिएबल कंपोनेंट होता है, ठीक है। 1985 से ये काफी ज्यादा स्प्रेड हुआ डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर स्पेशली। अब देखो इसके अंदर जो ट्रेट्स हैं, होल लाइफ पॉलिसी के भी कुछ ट्रेट्स होते हैं जिसके बारे में हम प्रीवियस लेक्चर के अंदर समझ चुके हैं। होल लाइफ पॉलिसी का क्या ट्रेट होता है, इसमें एक फिक्स्ड प्रीमियम होती है या वेरिएबल प्रीमियम, अगेन वो फिक्स्ड और वेरिएबल डिपेंड करेगा, ऑलराइट। तो अब इसके अंदर अल्टीमेटली क्या होता है, प्रीमियम आपको पे करनी होती है रेगुलर इंटरवल्स के ऊपर, ऑलराइट। और धीरे धीरे आपकी जो पॉलिसी है उसकी कैश वैल्यू डेवलप होती जाएगी, सरेंडर वैल्यू डेवलप होगी, उस पॉलिसी के ऊपर आप लोन ले सकोगे। तो ये तो हमने ऑलरेडी फीचर्स इनको हम समझ चुके हैं।
मेन डिफरेंस क्या है? मेन डिफरेंस ये है कि इसके अंदर जो कंप्लीट इन्वेस्टमेंट का रिस्क होता है ना, वो पॉलिसी ओनर के ऊपर आ जाता है, ठीक है। जो भी रिस्क है इन्वेस्टमेंट का या जो इन्वेस्टमेंट से रिटर्न आएँगे, यानी कि प्रॉफिट भी पॉलिसी ओनर का, लॉस भी प्रॉफिट पॉलिसी ओनर का। इसके अंदर बेसिकली होती क्या है, जो भी आपकी इंश्योरेंस बेचने वाली कंपनी है ना, वो आपको कुछ इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियोज दिखाएगी, ठीक है। वो आपको बोलेगी कि जी हमारे पास ये ये इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है, आप अपना पॉलिसी का पैसा किस इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट करवाना चाहते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल भाई स्टॉक मार्केट है, हमारे पास म्यूचुअल फंड का ऑप्शन है, अलग-अलग इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस होंगे एंड पॉलिसी होल्डर जो है वो चूज करेगा कि हाँ जी मैं चाहता हूं कि मेरा पैसा जो है इस पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट के अंदर आप लगा दीजिए, ठीक है। अब इससे क्या होता है, पॉलिसी होल्डर अगर तो उस इन्वेस्टमेंट में कोई बढ़ोतरी होएगी तो डेफिनेटली उसको एडिशनल कवरेज मिलेगा, डेथ बेनिफिट्स या जो भी इन्वेस्टमेंट की रिटर्न है उसमें बेनिफिट मिलेगा। वहीं अगर इन्वेस्टमेंट की जो परफॉर्मेंस है वो अनफेवरेबल है, ठीक है, वो ठीक नहीं है, बढ़िया परफॉर्म नहीं किया उसने, तो उस केस में जाहिर सी बात है उसको नुकसान भी झेलना पड़ेगा, जो उसके death benefit, minimum death benefits हैं वो भी कम हो जाएँगे, ठीक है, वो भी कम हो जाएँगे, लेकिन एक मिनिमम लेवल इसके अंदर मेंटेन रहेगा। उसमें सरकार बोल सकती है कि भाई इससे कम नहीं आप कर सकते, इससे कम इसमें आप डेथ बेनिफिट नहीं करोगे, ठीक है, वो लेवल जो है वो गवर्नमेंट स्पेसिफाई करेगी। बेसिकली आइडिया क्या है कि पैसा तो आप प्रीमियम तो भर ही रहे हो, तो क्यों ना कस्टमर के लिए वो पैसा इन्वेस्ट भी हो जाए, जिससे जब वो इन्वेस्ट होगा तो जाहिर सी बात है उसको लॉन्ग टर्म में उससे कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा जो उसको आने वाली महंगाइयों से, इन्फ्लेशन से डील करने में हेल्प करेगा। So that is a variable life insurance. उसके बाद यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस का एक कंसेप्ट होता है, अगेन परमानेंट लाइफ इंश्योरेंस का ही टाइप है और सेविंग एलिमेंट इसके अंदर होता है। और फ्लेक्सिबिलिटी किस चीज में होती है, टर्म के अंदर। अब जैसे देखो होल लाइफ पॉलिसी में क्या होता है, आपको पूरी लाइफ प्रीमियम पे करनी है। यूनिवर्सल लाइफ इंश्योरेंस के अंदर क्या है, जो पॉलिसी होल्डर है वो अपनी प्रीमियम को, अपने डेथ बेनिफिट को, अपने कैश वैल्यू को चेंज कर सकता है अकॉर्डिंग टू हिज सिचुएशन. उसको लगता है नहीं यार आजकल मेरे पास मंदी चल रही है, मैं इतनी प्रीमियम नहीं भर पाऊँगा, तो वो कम ज्यादा कर सकता है, अपने डेथ बेनिफिट्स को रिड्यूस कर सकता है, जिससे ऑटोमेटिकली उसकी प्रीमियम कम हो जाएगी। ओके, सो यूनिवर्सल जो लाइफ इंश्योरेंस है उसके अंदर परमानेंट लाइफ इंश्योरेंस का फीचर तो है ही है जो परमानेंसी है, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी होती है पॉलिसी के टर्म्स के कंटेक्स्ट में। फिर आ जाती है दोस्तों एक child policy. Child policy basically होता क्या है, इसके अंदर जो पेरेंट्स हैं, वो पॉलिसी लेते हैं या तो अपने ऊपर ही पॉलिसी लेंगे या बच्चों के ऊपर पॉलिसी लेंगे, लेकिन इस पॉलिसी का मेन एम क्या होता है कि चाइल्ड का बेनिफिट हो। ओके, तो बेसिकली इसके अंदर क्या होगा, पैसा धीरे धीरे मिलता जाएगा पेरेंट्स को जैसे जैसे बच्चा लाइफ में बड़ा होता जाएगा। पेरेंट्स प्लान करते हैं कि यार कल को हमारा बच्चा बड़ा होगा, इसकी स्कूल की फीस बढ़ेगी, फिर इसको कॉलेज में जाना होगा, कॉलेज के खर्चे होंगे, ठीक है, तो डिफरेंट लाइफ फेजेस में आपको उसके लिए पैसा चाहिए। तो बेसिकली चाइल्ड पॉलिसी का जो वो काम है वो यही है कि वो अलग-अलग एजेस के अंदर आपको एक तरीके से मनी बैक की फॉर्म में पैसा आता रहेगा। ऑलराइट, एंड कई इंश्योरेंसेस के अंदर तो ये भी होता है कि अगर अनफॉर्चुनेट डेथ हो जाती है पेरेंट की या चाइल्ड की पॉलिसी टर्म में, तो आपको प्रीमियम भी फिर वेव कर दिया जाता है, फिर आपको प्रीमियम नहीं पे करना होता। नेक्स्ट आ जाता है ग्रुप Insurance. ग्रुप Insurance के बारे में आपने सुना और पढ़ा होगा। अब अगर कोई वर्किंग है, किसी ने जॉब वगैरह की है कभी, आ, तो आपने ग्रुप Insurance का कंसेप्ट आपके साथ प्रैक्टिस होते हुए भी देखा होगा। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, लाइफ Insurance प्रोटेक्शन दे दी जाती है to a group of persons, ठीक है, एक पूरे के पूरे ग्रुप को कवर कर लिया जाता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जॉब करने के लिए ग्रुप Insurance का एग्जाम्पल होता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो बेसिकली एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है फार्मर्स को, आप कह सकते हो कि that is also an example of group insurance. तो इसके अंदर एक पूरे के पूरे ग्रुप को टारगेट किया जाता है, ठीक है। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है, एक स्टैंडर्डाइज्ड कवर प्रोवाइड हो गया। अब जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, उसके अंदर हमने एक स्टैंडर्डाइज्ड कवर प्रोवाइड किया है ना कि भाई जो लोग रबी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं उनका इस तरीके से प्रीमियम रहेगा, ये कवरेज रहेगा, खरीफ वालों का ये रहेगा, है ना। तो स्टैंडर्डाइजेशन जो है उसके अंदर रहता है। और जो कंपनी है, for example private job offer जो कंपनियाँ करती हैं, वो कंपनियाँ भी अपने पूरे के पूरे स्टाफ का ग्रुप Insurance करवाती हैं। तो ग्रुप Insurance कराने से क्या होता है, एक तो एक स्टैंडर्ड कवर पूरे के पूरे एम्प्लॉइज को कवर आपने कर लिया, दूसरा कॉम्पिटिटिव रेट के ऊपर मिल जाता है, क्योंकि आप भी Insurance कंपनी के साथ बार्गेन कर सकते हो ना। अगर आपकी कंपनी में हजार एम्प्लॉय हैं, आपको उनके लिए Insurance लेना है, तो जाहिर सी बात है Insurance कंपनी भी आपके साथ नेगोशिएट करने को तैयार हो जाएगी। लार्ज पार्ट ऑफ पॉपुलेशन, जैसे मैंने आपको बताया, ये उनको कवर करने के लिए भी यूज की जाती है, जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, बिकॉज सरकार क्या कंसिडर करती है कि भाई हम अगर इनको इंश्योर नहीं करेंगे या इस टाइप का कोई इनिशिएटिव नहीं प्रोवाइड करेंगे तो डेफिनेटली ये ऐसा एक ग्रुप है जो इंश्योर होगा ही नहीं, जैसे फार्मर्स का अगर हम बात करें। Okay, so that is the main motive of your group insurance. Okay, अब ये जो ग्रुप Insurance होता है दोस्तों, इसके अंदर employees, doctors, lawyers, credit societies आ जाता है। अब group insurance can be of two types. एक होती है कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम। कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम के अंदर क्या होता है कि प्रीमियम का थोड़ा सा हिस्सा एम्प्लॉयर पे करेगा और थोड़ा हिस्सा जो है वो एम्प्लॉय पे करेगा, ठीक है। Some part will be paid by the employer, some part will be paid by the employee, यानी कि दोनों की भागीदारी है। नॉन कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम क्या होती है, जिसके अंदर जो एम्प्लॉयर है वो पूरे का पूरा पूरे का पूरा प्रीमियम का पैसा पे करेगा, उसके अंदर एम्प्लॉय एक रुपया भी नहीं डालेगा। ओके।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं नॉमिनेशन की। नॉमिनेशन बेसिकली क्या है, आप अपनी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी कोई ले रहे हो तो आप उसमें एक नॉमिनी को रखते हो, ठीक है। तो नॉमिनेशन आप क्यों करते हो, किसी को नॉमिनी क्यों बनाते हो कि अल्टीमेटली फॉर एग्जांपल आपने लाइफ पॉलिसी ली हुई है, तो लाइफ पॉलिसी तो का पैसा तो तभी मिलना ना जब वो बंदा मर गया जिसने पॉलिसी ली है। तो वो बंदा मर गया तो पैसा उसको तो मिलने से रहा, वो क्या करेगा पैसे का, वो पॉलिसी ले किसके लिए रहा है, ताकि जो उसके ऊपर लोग डिपेंडेंट हैं या जो उसके रिश्तेदार हैं उनके काम वो पैसा आ सके, इसीलिए लेता है ना आदमी पॉलिसी। तो तो नॉमिनेशन बेसिकली यही करता है, जिसके अंदर आप एक पर्सन को नॉमिनेट करते हो टू रिसीव द बेनिफिट, जो भी बेनिफिट अराइज हो रहा है आउट ऑफ द पॉलिसी वो बेनिफिट उस नॉमिनी को मिलेगा। ओके, नाउ ये जो पर्सन होता है जिसको आप नॉमिनेट कर रहे हो वो उसको हम क्या बोलते हैं, नॉमिनी। अब आपने किसी को नॉमिनी बना दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो पर्टिकुलर ओनर हो गया उस पॉलिसी का, नहीं, ओनर तो जिसकी पॉलिसी है वही है, उसके पास तो सिर्फ right to receive the amount है। अगर डेथ हो जाती है तो उस केस में सिर्फ वो right to receive the amount है। अब नॉमिनी जरूरी नहीं है कि आपका कोई रिलेटिव ही हो, ऐसा नहीं है कि आपको अपने ब्लड रिलेशन में ही किसी को नॉमिनी बनाना है, आप किसी को भी नॉमिनी बना सकते हो, ठीक है, किसी को भी लीगल, लीगली आप नॉमिनी बना सकते हो, जरूरी नहीं है वो आपका रिलेटिव हो या लीगल रिप्रेजेंटेटिव हो, कुछ ऐसा जरूरी नहीं है। और नॉमिनी को आप चेंज भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपने आज नॉमिनी बना दिया तो कल को आप चेंज ही नहीं कर पाओगे, नहीं। इंश्योरेंस रूल्स क्या कहते हैं कि आपको अलाउड होना चाहिए कि आप मल्टीपल टाइम्स नॉमिनी चेंज करो, आप चाहे 200 बार नॉमिनी चेंज करो, आपको कोई कुछ कह नहीं सकता उसमें, ठीक है। नॉमिनी के अगर हम राइट्स की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि नॉमिनी के पास सिर्फ जो पॉलिसी का पैसा है डेथ के केस में वो रिसीव करने का अधिकार है, वो किसी भी तरीके से पॉलिसी का मालिक नहीं है, ठीक है। Nomination does not pass on the property in the policy. अगर पॉलिसी फॉर एग्जांपल किसी प्रॉपर्टी की है, ठीक है, फायर इंश्योरेंस ले रखी है आपने अपनी कंपनी की, और फायर इंश्योरेंस में नॉमिनी आपने किसी एक्स वाई जेड पर्सन को बना रखा है, तो ऐसा नहीं है कि आपकी प्रॉपर्टी भी उसकी हो गई कि भाई मैं नॉमिनी हूँ देखो इस प्रॉपर्टी का तो मैं मेरी प्रॉपर्टी है, नहीं, सिर्फ और सिर्फ पॉलिसी जब आपकी अगर फायर लग गई तो उसको वो पैसा मिल जाएगा, नहीं तो उस पर प्रॉपर्टी पे कोई अधिकार नहीं है उसका। अब यहाँ पर एक और केस है, अगर नॉमिनी की डेथ हो गई और पॉलिसी होल्डर अभी भी जिंदा है, बेसिकली जो पॉलिसी होल्डर है वो तो जिंदा है पर नॉमिनी मर गया, तो उस केस में नॉमिनेशन जो है वो इनइफेक्टिव हो जाएगा। अब फॉर एग्जाम्पल एक्स ने वाई को अपना नॉमिनी बना दिया, एक्स ने एक पॉलिसी ले रखी है और उसने वाई को नॉमिनी बना दिया और जेड जो है वो वाई की वाइफ है फॉर एग्जाम्पल। अब वाई की डेथ होगी, वाई नॉमिनी था एक्स की पॉलिसी में, लेकिन वाई की डेथ हो गई, उसके बाद एक्स की डेथ हो गई थोड़े टाइम बाद, एक साल बाद एक्स की डेथ हो गई, तो जेड खड़ी हो गई। जेड बोली कि पैसा दो, किस इंश्योरेंस वालों ने पूछा किस चीज का, कहती एक्स मरा है, मेरा पति उसमें नॉमिनी था। तो इंश्योरेंस कंपनी बोलेगी कि तेरा पति उसमें नॉमिनी था और तेरा पति की डेथ हो चुकी है और तेरे पति की डेथ के बाद वो नॉमिनेशन जो है वो इनइफेक्टिव हो गया। हाँ, अगर एक्स जेड को नॉमिनी बना दे देन वो अलग चीज है अपनी डेथ से पहले, ठीक है। अगर एक्स ने जेड को नॉमिनी बना दिया होता तो वो एक अलग कंसेप्ट था। Nomination has no effect if the policy holder is surviving. अब फॉर एग्जाम्पल आपकी पॉलिसी जो है वो मेच्योर हो गई, ठीक है, आपकी 10 साल की पॉलिसी थी और वो मेच्योर हो गई, तो जिसकी वो पॉलिसी थी उसको वो पैसा वापस मिलेगा। फिर नॉमिनी खड़ा हो गया कि मेरा भी तो नाम था इसमें, मुझे तो। तो अगेन नॉमिनी को तो देखो सिर्फ तभी फायदा मिलना है जब अल्टीमेटली वो इंसिडेंट हो जाएगा। ओके, अब एक और कंसेप्ट आता है, नॉमिनी जो है उसकी डेथ हुई पॉलिसी होल्डर की डेथ के बाद, बट पॉलिसी का पैसा मिलने से पहले, तो उस केस में भी इंश्योरेंस रूल्स क्या बोलते हैं कि उस केस में भी नॉमिनेशन जो है वो इनइफेक्टिव हो जाएगा और उस केस में जो पॉलिसी होल्डर था उसके जो लीगल हेयर्स हैं वो ही सिर्फ पैसा क्लेम कर सकते हैं। समझ रहे हो? फॉर एग्जाम्पल दोबारा से एक्स ने पॉलिसी ली, वाई को नॉमिनी रखा, एक्स मर गया, ठीक है, और अभी एक्स की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा वाई को मिला नहीं है और मरने से पहले ही वाई भी मर गया, ठीक है, वाई भी मर गया, तो अब नॉमिनी तो वाई था, तो अल्टीमेटली वाई तो खुद मर गया, तो पैसा ऐसा नहीं है कि अगेन वाई की वाइफ जेड को जाएगा, नो, उस केस में एक्स के जो भी लीगल हियर्स होंगे ना वो फिर उस पैसे को क्लेम कर सकते हैं। अगर कोई लीगल here नहीं है तो वो पैसा खत्म है, जीरो है, सिर्फ और सिर्फ लीगल here उस केस में पैसे को क्लेम कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है जी आपका टॉपिक ऑफ कैंसलिंग नॉमिनेशन। अगर आपको नॉमिनेशन को कैंसिल करना है तो आप चेंज कर सकते हो या कैंसिल कर सकते हो, और वो पॉलिसी होल्डर के पास पूरा का पूरा, अ, राइट है, वो पॉलिसी के ऊपर एंडोर्स कर सकता है कि हाँ जी, या अपनी विल के अंदर चेंज कर सकता है। और कोई भी चेंज अगर वो अपनी विल के अंदर या, अ, एंडोर्समेंट अगर वो ऐसा कर रहा है तो उसको, अ, वो बेसिकली एलआईसी को नोटिफाई करना है ताकि एलआईसी अपने रिकॉर्ड्स में भी उसको चेंज कर दे। नेक्स्ट आ जाता है जी लाइफ इंश्योरेंस को बेचना, सेलिंग लाइफ इंश्योरेंस। अब देखो सेलिंग लाइफ इंश्योरेंस के अंदर रिलेशनशिप को समझना है।
अब आपने सुना होगा एलआईसी या इंश्योरेंस बेचने वाले को हम क्या बोलते हैं? एजेंट, इंश्योरेंस एजेंट, ठीक है। एजेंट किसको रिप्रेजेंट करता है? एजेंट एक प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है जो होती है इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है, या अनदर पर्सन या कंपनी। और एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ पे ही काम करता है। अब जैसे कोई अगर एलआईसी की पॉलिसी बेचने आ जाता है तो हम क्या बोलते हैं कि भाई ये एलआईसी का एजेंट है, ये एजेंट एलआईसी को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना। Now an insurance agent represents the insurance company. और एक होता है आपका insurance broker. Insurance broker represent करता है एप्लीकेंट को। अब आप कहोगे कि सर एजेंट और ब्रोकर तो सेम ही चीज हुई, बट इंश्योरेंस की जब हम टर्मिनोलॉजी की बात करते हैं तो इंश्योरेंस एजेंट कौन किसको रिप्रेजेंट करता है? इंश्योरेंस कंपनी को, यानी कि इंश्योरर को एक तरीके से रिप्रेजेंट करता है। और एक होता है इंश्योरेंस ब्रोकर जो एप्लीकेंट को रिप्रेजेंट करता है, जो बेसिकली अपने आप के लिए एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेना चाहता है। कानून क्या कहता है कि दोनों जो है वो लाइसेंस्ड होने चाहिए, चाहे आप एक इंश्योरेंस एजेंट बनना चाहते हो जो बेसिकली आप एक इंश्योरेंस कंपनी के बिहाफ पे इंश्योरेंस बेच रहे हो, दूसरे अगर आप ब्रोकर बनना चाहते हो बेसिकली आप एप्लीकेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हो, दोनों अल्टीमेटली इंश्योरेंस का बिजनेस क्रिएट करने में हेल्प कर रहे हैं, तो दोनों के पास लाइसेंस होना चाहिए, ठीक है। दोनों का मेन एम तो इंश्योरेंस बेचना ही है ना। ब्रोकर जो है वो एप्लीकेंट को एनकरेज करेगा, एजेंट का डायरेक्ट रिलेशनशिप जो है वो कंपनी के साथ है। अब जो इंश्योरेंस कंपनी होती है ना, वो अपने एजेंट्स के एक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। एजेंट कुछ भी करता है तो उसके लिए इंश्योरेंस कंपनी रिस्पॉन्सिबल है। अब आपके पास एलआईसी का कोई एजेंट आ गया, उसने आपको बोला ये होगा इस पॉलिसी में, वो होगा इस पॉलिसी में, तो आप ये थोड़ी कहोगे कि ये अपनी पर्सनल बातें बोल रहा है। आप तो यही अज्यूम करते हो ना कि एलआईसी ये बात बोल रही है, क्योंकि वो तो एलआईसी को रिप्रेजेंट कर रहा है ना, ठीक है। तो एजेंट के केस में तो यही वाली चीज होगी। दूसरी तरफ जो ब्रोकर है, ब्रोकर कंपनी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, ठीक है, ब्रोकर तो अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है जो बेसिकली इंश्योरेंस खरीदने आया है, ओके। तो ये चीज ध्यान में रखनी है, एजेंट के एक्ट के लिए इंश्योरेंस कंपनी रिस्पॉन्सिबल है, ब्रोकर के एक्ट के लिए नहीं। ब्रोकर अब अपने क्लाइंट को कुछ भी उल्टा सीधा बोल दे तो उसमें फिर क्लाइंट ये नहीं बोल सकता कि इंश्योरेंस कंपनी ने मेरे को धोखा दिया है। एजेंट के केस में वो कर सकता है इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर क्लेम, है ना। लास्ट में डिस्कस करेंगे बैंक इंश्योरेंस। ये टर्म आपने करंट अफेयर्स के अंदर बहुत बार शायद इसके ऊपर आपकी नजर गई होगी। तो आरबीआई और आईआरडीएआई बेसिकली इस आइडिया के साथ आए थे। इन्होंने बोला कि यार बैंक बहुत सारे हैं देश के अंदर और हिंदुस्तान में इंश्योरेंस की पेनिट्रेशन बहुत कम है, और हम चाहते हैं, सरकार चाहती है कि हर इंसान के पास इंश्योरेंस हो। आपने एक टर्म सुनी होगी, बहुत से लोग जो बाहर जाने का प्लान करते हैं, कनाडा यूएस जाते हैं, ठीक है, तो बहुत से लोग कहते हैं यार कनाडा चलते हैं, ऑस्ट्रेलिया चलते हैं। क्यों? क्योंकि ना वहां पर ना लाइफ बड़ी अच्छी है। लाइफ क्यों अच्छी है? वहां पर ना यार हेल्थ का कोई खर्चा नहीं है, ऐसा बोलते हैं जनरली लोग, शायद आपने भी सुना होगा।
लेकिन होता ऐसा नहीं है कि हेल्थ वहाँ पर फ्री नहीं होती, उससे ज्यादा फ्री हेल्थ तो इंडिया के अंदर है। आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर चले जाओ, आपका इतना बढ़िया इलाज होता है और बहुत कम दामों में। असली मायने में हेल्थ इंडिया में फ्री है, ठीक है। वहाँ पर हेल्थ फ्री नहीं है, वहाँ पर एवरी वन इज इंश्योर्ड, तो उनके आउट ऑफ पॉकेट नहीं जाता वो पैसा, वो इंश्योरेंस कंपनी कवर कर देती है। तो ये फर्क होता है। तो आरबीआई और आईआरडीएआई बैठे टेबल पे, उन्होंने बोला यार इंश्योरेंस देश के अंदर बढ़ाना है, तो अब हर जगह पे इंश्योरेंस का ऑफिस खोलने लगेंगे तो 100 साल लग जाएँगे। बैंक अभी तक बैंक शुरू से खोलने की कोशिश कर रहे थे, अभी भी बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जो अनबैंक्ड हैं, लेकिन फिर भी बैंक की ब्रांचेस बहुत सारी ओपन हो गई हैं और आरआरबीज भी हैं, मल्टीपल बैंक्स हैं। तो कहते हैं कि चलो बैंकों के साथ डील करते हैं, ठीक है, कि बैंक जो है वो इंश्योरेंस कंपनीज के इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को बेच सके। पहले तो क्या होता था, वो सिर्फ एक आधे एक, एक लाइफ प्रोडक्ट या एक नॉन लाइफ प्रोडक्ट को बेच सकते थे, वो भी सिर्फ एक कंपनी का। अब एक बैंक वो अलग-अलग इंश्योरेंस कंपनीज के साथ डील कर सकता है कि हाँ भाई हम फॉर एग्जांपल एसबीआई कह दे मैं इसकी भी इंश्योरेंस बेचूँगा, एलआईसी की भी बेचूँगा, आईसीआईसीआई की भी बेचूँगा, जिस मर्जी की इंश्योरेंस बेचे। तो उससे क्या होगा, इंश्योरेंस का पेनिट्रेशन इंक्रीज होगा और इसको हम क्या बोलते हैं, बैंक इंश्योरेंस, जहाँ पर इंश्योरेंस कंपनीज अपने प्रोडक्ट को बैंक्स के थ्रू बेच रही हैं। यूरोप में ये काफी पॉपुलर कंसेप्ट रहा है और इंडिया के अंदर ये काफी तेजी से अब बढ़ रहा है। Okay, so this was the last topic guys, and I hope again एक शॉर्ट क्रिस्प वीडियो में आपको मजा आया होगा। इसी तरीके से लेक्चर्स डालते रहेंगे दोस्तों, एंड कोई भी डाउट हो do get in touch, and channel को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो वो जरूर करना है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care and bye.